हेलो गाइस, तो मैं ले आया हूँ बॉडी बिल्डिंग के बहुत सारी नई updates और ये अपडेट है ब्रैंडन की, brandon hendrickson, जो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मोटिवेटेड और फायर्ड अप लग रहे हैं अपने इस लास्ट मिस्टर ओलंपिया के लिए। एंड ये देखिए गाइस ब्रैंडन का caption, GPS said it was my turn. So Brandon के हिसाब से नाउ इट्स Brandon's टाइम। और जो चीज़ ब्रैंडन तीन बार ऑलरेडी कर चुके हैं, यानी कि टाइटल जीतना, या फिर ऐसा कहा जाए कि जो चीज़ ब्रैंडन 2020 में कर चुके हैं, टाइटल लूज करके दोबारा रीगेन करने वाली, उसे रिपीट करने के लिए ब्रैंडन इज रेडी। ब्रैंडन बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। एंड ये देखिए एक second caption, all I needed was someone to say I can't do it. तो आप समझ ही गए होंगे गाइस कि यहाँ पर ब्रैंडन का इशारा किसकी तरफ है। ब्रैंडन चाहते हैं उस वॉइस को शट करना जो उनसे बोल रही है कि तुम ये नहीं कर सकते। एक इंक्रेडिबल पर्पस मिल गया है ब्रैंडन को, एक टारगेट टू बीट। तो वही जो I said guys in the last video कि एरिन बैंक्स को चाहे आप कुछ भी बोल लो, एरोगेंट बोल लो, इग्नोरेंट बोल लो या फिर बदतमीज, बट इस बात को इग्नोर तो आप कर ही नहीं सकते कि पूरे डिवीजन के अंदर से जो फायर बुझ गई थी उसे दोबारा से इग्नाइट कर दिया है एरिन ने कि बॉस पसंद करो या ना करो, now I am your champion और मुझे बीट करना है तो मेरे जितनी ही आग लगानी होगी, you have to burn like me, fight करनी होगी मुझसे, मेरे ही लेवल पर आकर। और आप देख सकते हो गाइस कि एंटायर डिवीजन कभी भी इतना लाइव नहीं लगा जितना इस बार है, और हर कोई अपने आप को इमेंसली इंप्रूव करने में लगा हुआ है, क्योंकि एरिन, एरिन तो ऑपरेट ही कुछ ऐसे लेवल पर कर रहे हैं कि यहाँ तो आपका अपने बेस्ट आने पर भी काम नहीं चलेगा, आपको बहुत ज़्यादा इंप्रूव करना पड़ेगा तब जाकर आप कभी कंपेटिटिव हो सकते हो। और नेक्स्ट अपडेट है गाइस ramon dino की, जो अपनी प्रेप स्टार्ट कर चुके हैं अपने ऑफ सीजन के बाद इस साल के मिस्टर ओलंपिया के लिए। एंड अभी तो ये बहुत ज़्यादा मैसिव लग रहे हैं, बट अब जैसे जैसे प्रेप आगे बढ़ती जाएगी ये इनॉर्मस साइज जो इस वक्त काफ़ी कंपेटिटिव एज दे रहा है रमोन को, वो रमोन लूज कर देंगे और नहीं करेंगे तो वेट कैप पर नहीं आ पाएंगे। So I B B do something man, काफ़ी टाइम से हम सुन रहे हैं कि आई बी बी क्लासिक की वेट कैप को बढ़ाने वाली है, बट सिर्फ सुन ही रहे हैं, कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुई है। सो मे बी इस साल के मिस्टर ओलंपिया के बाद आई बी बी का जैसे प्लान है मेंस फिजिक के लिए, एक साथ ही वो मेंस फिजिक और classic physique दोनों के ही रूल्स की अनाउंसमेंट कर देंगी, क्योंकि गाइस क्लासिक में इस टाइम पर जो टॉप सिक्स या टॉप एट के एथलीट्स हैं दे आर रियली इनक्रेडिबल, मतलब बेस्ट से भी बेस्ट हैं, और इनको अगर आप पाँच पाउंड्स का भी स्कोप दे दोगे ना तो वो भी इन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देगा। बट रमोन की फिजिक आप यहाँ भी देखोगे तो इस पॉइंट पर आप देख सकते हो अभी ऑलमोस्ट सिक्सटीन वीक्स है मिस्टर ओलंपिया में, बट रमोन की फिजिक उसके बाद भी रमोन के आर्म्स की सेपरेशन इंसेन लेवल पर है गाइस, कैसे proper deeply separated arms Ramon के शो कर रहे हैं। तो वही है रमोन पूरी तरह से ग्राइंड करके अपना फोकस ना लूज करते हुए ट्रेन कर रहे हैं और अपना बेस्ट दे रहे हैं because he wants to do it. उनको कोई कसर नहीं छोड़नी अपने मिस्टर ओलंपिया के ड्रीम को अचीव करने में। और यहाँ हमारे एथलीट्स क्या ही बोलूँगा इस एक शो खेलना है एक साल में, कोई यात्रा करने चला जाता है, फिर कोई ढेर सारे फोटोशूट करवा रहा है बाबा बन के, बॉस चल क्या रही है, कोई बोल रहा है पैसे जमा कर लूँ उसके बाद कम्पीट करूँगा, सॉरी बॉस बट ये कोई फोकस नहीं है। आप चाहे शो ना खेलो रेगुलर, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल, आपकी डेडिकेशन, आपकी इंप्रूवमेंट को लेकर डिटर्मिनेशन वो तो दिखे, आप यात्रा कर रहे हो, आप फोटोशूट कर रहे हो, इस तरह इंप्रूव करोगे। बॉस अली बिलाल ने भी इंडिया के शो में साथ में ही कम्पीट करा था इन सब के। कितनी सारी जिम की updates और इंप्रूवमेंट्स आपने देख ली सब चीज़ों के साथ। एक यही डिफरेंस है। शेरो क्लासिक में क्लासिक डिवीजन से जीतने वाले vahid badpei उनकी updates देखो, इंसेन बैक और इंसेन मसल डेवलपमेंट प्रेजेंट कर रहे हैं हर अपडेट में। मिस्टर ओलंपिया के लिए प्रेप स्टार्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, क्योंकि बॉस जो गोल है ना वो खुद से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो स्पिरिट, वो फायर है इनसाइड। बट हमें क्या करना है, हमें तो सप्लीमेंट्स बेचने हैं, सिर्फ फोटो शूट्स करने हैं, रिबन काटने हैं या फिर यात्रा पर जाना है। टैलेंट की कमी नहीं है गाइस इंडिया में, बिल्कुल भी नहीं। मैं खुद जानता हूँ ये चीज़, आप सब भी जानते हो। Sunit Jadhav, Rahul fitness, Indian rock, Siddhant Jaiswal, trust me guys, ये सभी ऐसे एथलीट्स हैं जो अगर लग जाए ना पूरे डिटर्मिंड होकर, तो सिर्फ इंडिया में ही नहीं बाहर के शोज में भी खेलकर क्वालिफाई कर सकते हैं मिस्टर ओलंपिया के लिए। वो फिजिक और वो मसल्स हैं इनके, जब लगते हैं तो करते हैं कमाल, करते हैं मेहनत, बट लगते ही तो नहीं ज़्यादा। खैर ये एक टॉपिक बहुत लंबा खिंच जाएगा, नेक्स्ट अपडेट पर चलते हैं। सो नेक्स्ट अपडेट है andrei deiu की, जो इस वक्त इस वक्त भी हैं अपनी वेकेशन पर। और बॉस लाइफ हो तो ऐसी, हमेशा ही आंद्रे वेकेशन पर ही रहते हैं, बट पिछले कुछ दिनों से आंद्रे हमें रेगुलर ट्रेन करते हुए दिख रहे हैं, रेगुलर अपने ट्रेनिंग की updates डाल रहे हैं, रेगुलर फिजिक updates डाल रहे हैं। So what does it mean guys, क्या आंद्रे ने जो बोला था कि जल्दी ही वो कम्पीट करेंगे, क्या वो होने वाला है? Is this the preparation of a show? Well officially तो कुछ भी अनाउंसमेंट अभी तक नहीं करी है, बट अगर आंद्रे कर भी रहे हैं प्रेप तो it is a good thing, क्योंकि एक multi time top six competitor होने के साथ साथ आंद्रे के पास वो फिजिक भी है जो उन्हें फिर से काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंटेंडर बना देगी टॉप सिक्स के लिए। लोअर बॉडी की रिक्वायरमेंट है नहीं, and upper body, back pose and clavicle width, shoulder to waist ratio, सभी जगह Andrei is a killer. And एक ग्रेट कोच साथ होने की वजह से आंद्रे को हमने कभी भी आउट ऑफ कंडीशन तो देखा ही नहीं। नेक्स्ट अपडेट है Andrew jacked. Andrew jacked और साइको फिटनेस अब एक साथ ट्रेनिंग सेशन करते हुए हमें दिख रहे हैं। जैसे जैसे एंड्रू का नेक्स्ट शो टेक्सास प्रो सामने आ रहा है, जहां पर एंड्रू डिफेंड करेंगे अपना लास्ट ईयर का टाइटल, एंड्रू का डिटर्मिनेशन और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। एंड्रू को हमने लास्ट देखा था आर्नोल्ड क्लासिक के स्टेज पर, and without a doubt guys वो एंड्रू का अब तक का बेस्ट वर्जन था। तो क्या एंड्रू उसे रिपीट कर सकते हैं? वेल नो गाइस, अरे मैन पूरी बात तो सुन लो, मेरा मतलब है एंड्रू उसे रिपीट नहीं करेंगे, बल्कि विदाउट अ डाउट ये एंड्रू उसको सरपास कर देंगे, उससे भी बेहतर फिजिक और पैकेज के साथ हमें दिखेंगे टेक्सास प्रो में। एंड्रू के कुछ शॉट्स तो ऑलरेडी लाइट आउट हैं, वहां उनसे कोई कम्पीट ही नहीं कर सकता। एंड अब एक new dedication, new training routine, new team के साथ जो हमने एंड्रू की updates देखी हैं, we are going to see a much refined Andrew Jacked. I mean आप यहाँ पर इनकी कार्व्स देख लो, आप अंदाज़ा लगा सकते हो यहीं से कि किस कदर पील्ड है Andrew Jacked अभी ही, किस तरह के तीन तीन सेपरेशन वाली लाइंस कार्व्स में और कितनी ड्राई साइड पर, डैम। तो यही चीज़ आपको आइडिया दे देंगी कि what is to come. Next update है गाइस Blessing awodibu की, and I know I know Blessing की कुछ ज़्यादा updates हो रही हैं, but guys trust me updates आ ही कुछ ऐसी रही हैं। ये देखिए इंसेन तरीके से वेन्स के गुच्छे बन रहे हैं ब्लेसिंग के शोल्डर्स और आर्म्स पर, मतलब इस तरह से कि ये इंप्रेसिव लगने के बजाय गाइस डेंजरस से लग रहे हैं। आई मीन खुद को एक्सट्रीम तक पुश कर दिया है ब्लेसिंग ने, एंड विदाउट अ कोच। अब ब्लेसिंग पता नहीं क्या क्या कंपाउंड चला रहे हैं और किस किस डोसेज में चला रहे हैं। तो गाइस ये एक डेंजरस सी सिचुएशन लग रही है मुझे तो, जो उनकी स्टोरी में लोगों को फनी लग रही है और लोग उसे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। बट I just hope कि जैसी न्यूज़ बॉडी बिल्डिंग वर्ल्ड से आ रही है, ब्लेसिंग सेफ रहें। और यहाँ पर तो ब्लेसिंग ने भी खुद ही बोला है कि इज़ दैट हेल्दी, तो man it is definitely dangerous and I really feel कि ब्लेसिंग को विदाउट अ कोच नहीं ट्रेन करना चाहिए, क्योंकि जब तक ठीक है it's all fun and games, but एक सेकंड में guys it all can end. Next update है terence ruffin की, जिनको मैंने कल के ही वीडियो में कवर करा था एंड यहाँ पर टेरेंस हमें पोस्ट करते हुए दिख रहे हैं। And is it just me guys या आप लोगों को भी टेरेंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाउन साइज लग रहे हैं, काफ़ी स्मॉलर साइड पर लग रहे हैं। ये अभी उनका प्रो शो काफ़ी दूर है, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, बट उसके बाद भी गाइस टेरेंस ना सिर्फ डाउन साइज बल्कि काफ़ी हद तक अपने शेप से भी दूर लगे मुझे तो, जैसे अभी ये नेचुरल हो। ओके, ये भी हो सकता है maybe he is off cycle, क्योंकि ये फिजिक एक काफ़ी हद तक नेटी फिजिक को नेटी फिजिक के क्लोज है, तो शायद टेरेंस इस टाइम को यूज़ कर रहे थे रिकवर करने के लिए, विच मेक सेंस। और अब जैसे जैसे इनका शो करीब आता जाएगा ये साइकिल पर जाते रहेंगे और ये अपना पीडी यूज़ इंक्रीज करते रहेंगे और इनकी फिजिक चेंज होती रहेगी। तो चलते हैं अब नेक्स्ट अपडेट, जो एक बहुत ज़्यादा हाइप कैरी कर रहे हैं एक लंबे टाइम से, और इनका प्रो शो डेब्यू देखने के लिए लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं। Just to inform you guys कि horsemd प्रो बने थे 2021 में क्लासिक डिवीजन से, बट जब ये लास्ट ईयर क्लासिक डिवीजन के लिए प्रो शो के लिए वे इन कर रहे थे तो horsemd वे इन में पास ही नहीं हो पाए और जस्ट एक दिन पहले अपने प्रो डेब्यू के उन्हें अलाउ नहीं करा गया टू कम्पीट। सो अब एक प्रॉपर ऑफ सीजन पर जाने के बाद मेंस ओपन में कम्पीट करने का डिसीजन ले लिया है इन्होंने। So classic division is not the division जिसमें वो अब कंटिन्यू करेंगे और उनका प्रो शो डेब्यू जल्द ही होने वाला है। और इस काफ़ी ज़्यादा एडिट साइज और क्लासिक स्ट्रक्चर के साथ एक काफ़ी कंपेटिटिव बॉडी बिल्डर रहने वाले हैं horsemd। और अब आज की लास्ट अपडेट जो कि है गाइस regan grimes के बारे में, जो इस वक्त है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 8 वीक्स आउट। और regan grimes को लेकर इस वक्त काफ़ी कंसर्न रेज हो रहे हैं, क्योंकि even after taking a full blown off season guys, एक पूरे साल का गैप लेने के बाद रीगन उस तरह से इंप्रेस नहीं कर पा रहे हैं बहुत सारे टॉप प्रोज को। एंड एक तरह से रीगन के अराउंड जो भी हाइप थी वो सब गुडविटो ने ले ली है, क्योंकि अब वो भी उसी शो में कम्पीट करने वाले हैं। सो डेफिनेटली हमें regan grimes का एक बिगर वर्जन तो देखने को मिलने वाला है, but is it going to be the better version as well, क्योंकि गाइस कॉम्पिटिशन का लेवल बहुत ही ज़्यादा हो गया है। और क्या ये इंप्रूवमेंट्स regan grimes की काफ़ी होंगी एक इंसेन कंपेटिटिव एज ब्रिंग करने के लिए? Well only time will tell about it, but अभी के लिए इतनी updates. रात को मैं एक और वीडियो लाने की कोशिश करूंगा एंड आई होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, Instagram पर फॉलो कर लो। Thank you, bye bye.